मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी व्याकरण में पाठ आठ कारक पढ़ेंगे। चलिए पढ़ते हैं। प्रकृति संतुलन बनाए रखने तथा अपने आसपास वातावरण स्वच्छ रखने पेड़ पौधे लगाना बहुत ज़रूरी है। पेड़ पौधों हमें ऑक्सीजन प्राप्ति होती है। हमें अपने लालच पेड़ पौधों नहीं काटना चाहिए। बच्चों, ऊपर लिखे गद्यांश में कुछ शब्द छूट गए हैं, मतलब कुछ शब्द छूट गए हैं। ये जो रिक्त स्थान दिया है, खाली जगह दी है, यहाँ पे कुछ शब्द छूट गए हैं जिनके बिना वाक्यों में कुछ अपूर्णता आ गई है। अपूर्णता मतलब कि क्या है, ये जो वाक्य है ये पूरा नहीं है, इसका कोई अर्थ नहीं निकल सकता। अब देखिए इसको पढ़ते हैं। प्रकृति में संतुलन बनाए रखने के लिए, देखिए यहाँ पे क्या है, प्रकृति में संतुलन बनाए रखने के लिए तथा अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ रखने के लिए, स्वच्छ रखने के लिए पेड़ पौधों को लगाना बहुत ज़रूरी है। पेड़ पौधे हमें, पेड़ पौधों से हमें ऑक्सीजन की प्राप्ति होती है। हमें अपने लालच के लिए पेड़ पौधों को नहीं काटना चाहिए। देखिए अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अपूर्णता थी, लेकिन यहाँ पे पूरा क्या हो रहा है, यहाँ पे पूरा वाक्य बन रहा है, पूरा अर्थ निकल रहा है। देखिए आपने देखा कि मैं, के लिए, के, को, से, की आदि शब्दों को आपस में जोड़ने का कार्य कर रहे हैं। ये सभी कारक या परसर्ग कहलाते हैं। इनको क्या कहते हैं, कारक या परसर्ग कहला। अतः अब देखिए इसकी क्या है, इसकी परिभाषा पढ़ते हैं। संज्ञा या सर्वनाम शब्दों का वह रूप जिससे उसका संबंध वाक्य के दूसरे शब्दों से जाना जाता है, कारक या परसर्ग कहलाता है। आगे पढ़ते हैं कारक के भेद। कारक के आठ भेद हैं। कितने भेद हैं? आठ भेद हैं, जो इस प्रकार हैं: कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक। ये कितने भेद हो गए? आठ भेद हो गए। अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कारक के नाम दिए हुए हैं। यहाँ पे विभक्ति चिन्ह, मतलब कि हम कैसे कैसे पहचानेंगे इसका क्या चिन्ह होता है, और यहाँ पे क्या है, इसका उदाहरण दिया है। अब देखिए कर्ता का क्या है, विभक्ति चिन्ह ने है, और इसका उदाहरण क्या है, आंचल ने कविता पढ़ी। देखिए यहाँ पे क्या, ये विभक्ति चिन्ह कौन सा है, ने। हम्म आगे कर्म को करण से के साथ के द्वारा। उदाहरण देखिए, कुत्ते ने बिल्ली को खूब दौड़ाया, मैं कार से विद्यालय गया।
आगे पढ़ते हैं। संपादन के लिए को अपादान से, से मतलब अलग होना, संबंध का, के, की, अधिकरण में पर, संबोधन हे अरे। अब देखिए इसका उदाहरण जो है इसका कैसे, ये संपद संप्रदान के लिए देखिए पिताजी मोक्ष के लिए, देखिए यहाँ पे विभक्ति चिन्ह यूज हो रहा है। अपादान छत से पानी टपक रहा है, ये इसका विभक्ति चिन्ह है। संबंध निशा की बहन खाना बनाती है। अधिकरण में पर पतीले में चावल रखे हैं और संबोधन में हे अरे मेरी बात भी सुनो, अरे मेरी बात भी सुनो, ये क्या है? अरे कौन सा विभक्ति चिन्ह है? संबोधन। धन्यवाद। मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी व्याकरण में पाठ नौ सर्वनाम पढ़ेंगे। पढ़ते हैं। रिदम एक अच्छा विद्यार्थी है। रिदम कक्षा पाँच में पढ़ता है। रिदम के सभी साथी रिदम को बहुत पसंद करते हैं और रिदम के साथ पढ़ते तथा खेलते हैं। अब देखिए यहाँ पे ये आपने लाइंस पढ़ी, अब देखिए इसके बारे में बताया जा रहा है कि ध्यान से पढ़िए। बच्चों, ऊपर दिए गए शब्दों में रिदम का नाम बार बार प्रयोग किया गया है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि रिदम, रिदम, रिदम के बारे में जो कुछ भी बताया जा रहा है, कौन से क्लास में पढ़ता है, किसके साथ खेलता है, हर जगह उसके नाम का प्रयोग किया गया है, जिससे वाक्यों के अर्थ समझने में कठिनाई हो रही है तथा वाक्य भी कुछ अटपटे से लग रहे हैं। अब ऊपर दिए गए गद्यांश को इस प्रकार पढ़ते हैं। रिदम एक अच्छा विद्यार्थी है, वह कक्षा पाँच में पढ़ता है। वह कक्षा पाँच में पढ़ता है। उसके सभी साथी उसे बहुत पसंद करते हैं और उसके साथ पढ़ते तथा खेलते हैं। इस गद्यांश में रिदम के स्थान पर वह, उसके, उसे आदि शब्दों का प्रयोग किया गया है। ये शब्द ही सर्वनाम कहलाते हैं। सर्वनाम की परिभाषा पढ़ेंगे। जो शब्द संज्ञा शब्दों के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं सर्वनाम कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सर्वनाम कहलाते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक बात है जो कि आपको याद रखनी है इस चैप्टर के बारे में। सर्वनाम शब्द स्त्रीलिंग तथा पुल्लिंग दोनों में समान रहता है। वह बाजार जा रहा है, वह खाना मंगा रही है। देखिए यहाँ पे दोनों जगह स्त्रीलिंग और पुल्लिंग में दोनों जगह क्या है? समान है। अब आगे पढ़ेंगे सर्वनाम के भेद। सर्वनाम निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। सर्वनाम के भेद देखिए, पहला पुरुषवाचक, दूसरा निश्चयवाचक, तीसरा अनिश्चयवाचक, चौथा संबंधवाचक, पांचवा प्रश्नवाचक और छठा निजवाचक। अब हम सबसे पहला सर्वनाम पढ़ेंगे पुरुषवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग बोलने वाले, बोलने वाले कौन होते हैं? वक्ता, और सुनने वाले श्रोता, या किसी अन्य व्यक्ति के लिए किया जाता है उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं प्रतिदिन मंदिर जाता हूँ, दूसरा, आप कहाँ जा रहे हैं? वह कहानी पढ़ रही है। उपर्युक्त वाक्य में मैं बोलने वाला, आप सुनने वाले और वह अन्य व्यक्ति के लिए प्रयोग किया हुआ है, अतः ये सभी पुरुषवाचक सर्वनाम हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। पहला उत्तम पुरुष, दूसरा मध्यम पुरुष और तीसरा अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष, इन शब्दों को बोलने वाला अपने लिए प्रयोग करता है, जैसे मैं, मैंने, हम, हमें, हमारा आदि। मध्यम पुरुष इन शब्दों को सुनने वालों के लिए प्रयोग किया जाता है, जैसे तू, तुम, आप, आपने आदि। तीसरा क्या है? अन्य पुरुष, इन शब्दों को बोलने या सुनने वाला किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयोग करता है, जैसे वह, यह, उसे, वे, ये आदि। दूसरा क्या है? निश्चयवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किसी निश्चित वस्तु या प्राणी के लिए किया जाता है उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे यह, वह, ये, वे। यह साइकिल मोक्ष की है, वह वासु का भाई है। तो यहाँ पे क्या चीज़ है? ये निश्चय है कि यह साइकिल मोक्ष की है। किसकी है? मोक्ष की। और यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि वह वासु का भाई है, मतलब ये चीज़ कंफर्म है कि वह वासु का भाई है। नंबर तीसरा, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किसी अनिश्चित व्यक्ति या वस्तु के लिए किया जाता है वे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे कमरे दरवाजे पर कोई आया है। देखिए पहले काम में क्या बता रहे हैं कि कमरे में कुछ टूटा हुआ है, मतलब यहाँ पे कंफर्म नहीं है कि क्या टूटा हुआ है, कह रहे हैं कि कुछ टूटा हुआ है। अब कुछ में कोई भी चीज़ आ सकती है। दूसरे में देखो दरवाजे पर कोई आया है, कोई क्या है, यहाँ पे भी निश्चित नहीं है कि दरवाजे पर कौन आया है। नंबर चौथा क्या है? संबंधवाचक सर्वनाम। इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग वाक्य में आए अन्य शब्द या सर्वनाम शब्दों के संबंध बताने के लिए किया जाता है। जैसे जिसने मेहनत की उसने सफलता पाई, जो बुरा काम करेगा वो सजा पाएगा। अब देखिए संबंध बता रहे हैं यहाँ पे कि जिसने मेहनत की उसने सफलता पाई, जो बुरा काम करेगा, जो बुरा काम करेगा वो सजा पाएगा। यहाँ पे क्या है? संबंध बता रहे हैं। नंबर पांचवा क्या है? प्रश्नवाचक सर्वनाम। इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है। जैसे पहला, तुम यहाँ क्यों आए हो, वह आदमी क्या बेच रहा है। तुम यहाँ क्यों आए हो, क्यों क्या है? प्रश्नवाचक है। दूसरा में क्या है? वह आदमी क्या बेच रहा है। आगे देखते हैं निजवाचक सर्वनाम। इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग वक्ता अपने लिए करता है। जैसे वंश अपने आप विद्यालय जाता है। दूसरा, मैंने अपना गृह कार्य स्वयं किया। क्या बता रहे हैं कि मैंने अपना गृह कार्य स्वयं किया। सर्वनाम के एक वचन तथा बहुवचन रूप भी होते हैं, एक वचन और बहुवचन। जैसे मैं, मेरा, तुम, यह, वह, उसे, इसे, ये क्या है? सभी एक वचन है। और बहुवचन में देखिए हम, हमारा, तुम, लोग, ये, वे, इन्हें, उन्हें, ये सब क्या है? बहुवचन है। धन्यवाद।